हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Trident लिमिटेड के बारे में। देखिए, चालीस रुपए से भी कम कीमत का ये शेयर है और हल्की सी तेजी आज ज़रूर देखने को मिली है। वीडियो में डिस्कस करेंगे Trident में खरीदारी के मौके क्या वाकई में है या थोड़ा और इंतजार करना चाहिए। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Trident का शेयर 39 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है और एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Trident लिमिटेड के शेयर में तकरीबन 15% की गिरावट देखने को मिली है। 46 से 34 तक गया था, दोबारा बाउंस बैक दिखाया इसने। इवन अगर एक साल की हम बात करें तो पिछले एक साल में Trident लिमिटेड के शेयर में अगर आप देखें तो 128% का ग्रोथ अभी भी है। सत्रह रुपए का शेयर था, बढ़िया तेजी बनी, 68 पे पहुंचा, उसके बाद लगातार टूट रहा है, बीच बीच में तेजी भी आई तो ये टूटता चला गया। अभी दोबारा भागने की कोशिश जरूर कर रहा है और जहां तक मुझे लगता है कि जो सपोर्ट इसका है वो चालीस रुपए के आसपास एक अच्छा सपोर्ट था, लेकिन उसको भी तोड़ दिया यहाँ पर। तो डेफिनेटली पैंतीस रुपए तक गया, लेकिन वहां से बाउंस बैक इसने जरूर दिखाया है। देखो, Trident टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कंपनी है और काफ़ी अच्छी कंपनी है। पेनी स्टॉक भी हुआ करता था ये, और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये पेनी स्टॉक था 2020 में, तब मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन वहां पर ज़रूर थी, लेकिन जैसे ही पचास रुपए के ऊपर निकला था मैंने ये भी कहा था कि खरीदारी के मौके नहीं है, थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे तो नीचे सस्ता ज़रूर मिलेगा, पचास के नीचे मौके ज़रूर मिलेंगे। लेकिन जब हालत और ज़्यादा ख़राब होना शुरू हुए तब मैंने ये भी कहा था कि पैंतीस से चालीस का रेंज खरीदारी का रेंज होगा, और अभी भी मैं अपने उस स्टेटमेंट पर कायम हूँ। मुझे लगता है कि पैंतीस से चालीस का जो रेंज है वो बाइंग का रेंज होगा और मैं कभी भी चालीस रुपए के ऊपर Trident को भी नहीं खरीदूंगा। अगेन तेज़ी जो आई ज़रूर है, हो सकता है कि एक दो दिन और तेज़ी रहे, लेकिन दोबारा ये नीचे की तरफ ज़रूर आएगा, थोड़ा बहुत करेक्ट ज़रूर होगा। और अगर नीचे की तरफ आएगा पैंतीस रुपए के आसपास देखने को मिलेगा तो खरीदारी के मौके वहां पर ज़रूर बन सकते हैं। कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी अच्छा रेवेन्यू कर रही है, कंपनी अच्छा प्रॉफिट कर रही है, कंपनी के पास अच्छा खासा कैश देखने को मिल रहा है। कंपनी अगर आप देखें तो ये इनकी वेबसाइट है। Trident का मेन जो बिजनेस है, जहाँ से सबसे ज़्यादा इनका रेवेन्यू आता है, वो है टेक्सटाइल का। पेपर एंड स्टेशनरी भी है, येन भी है, केमिकल भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा रेवेन्यू इनका आता है होम टेक्सटाइल से। Trident की ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्रेजेंस काफ़ी शानदार है। Trident के खुद के शोरूम्स हैं, ऑल ओवर इंडिया में तकरीबन इनके अच्छे खासे शोरूम्स देखने को मिलते हैं। छोटी छोटी दुकानों में भी इनके सामान जाते हैं। ऑनलाइन भी अगर आप देखें तो Trident की खुद की वेबसाइट है। इसके अलावा बाकी जो बड़ी ऑनलाइन वेबसाइट्स है, जैसे कि अमेज़ॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, तो वहाँ पर भी इनकी रीच देखने को मिल जाती है। Trident ख़राब कंपनी नहीं है, अच्छी कंपनी, लेकिन मार्केट जब खुद ही ऐसी हालत से गुजर रहा हो तो जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत गिरावट यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेगी। लेकिन इस गिरावट में मौके भी ज़रूर बनेंगे। लार्ज कैप शेयर है, बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है।
और वॉल्यूम अगर देखें तो 64 लाख से भी ज़्यादा के इसके वॉल्यूम है। अच्छी क्वांटिटी में शेयर अभी के लिए ट्रेड हो रहे हैं। कंपनी का रेवेन्यू डेफिनेटली थोड़ा सा टूटा ज़रूर है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। 1870 करोड़ का इनका रेवेन्यू है और 180 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट है। क्वार्टरली बात कर रहे हैं, मार्च क्वार्टर की बात कर रहे हैं, और ये काफ़ी अच्छा है इनका प्रॉफिट और रेवेन्यू दोनों ही। यहाँ पर आप देखें तो प्रमोटर के पास 72.94% की होल्डिंग है, 3.13 एफ आईज, म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है, इंश्योरेंस कंपनी के पास भी कुछ भी नहीं है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, जो कि अगेन एक बहुत अच्छी बात है। म्यूचुअल फंड भले ही 0% देखने को मिल रहा है, लेकिन थोड़ी सी होल्डिंग तो है, ठीक है, 0.00 काइंड ऑफ थोड़ी सी भी होल्डिंग है। और सिर्फ छः, और उसमें भी 6 म्यूचुअल फंड स्कीम्स का पैसा लगा है, बहुत ही कम। 129 एफ आईज का भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। Trident में प्रमोटर देखें तो Trident ग्रुप लिमिटेड यहाँ पर सबसे बड़े प्रमोटर है। और Trident में according to money control user सिर्फ 9% लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, खरीदारी करी है तो बने रहो। कंपनी में अगर आप देखोगे तो जून महीने में प्रमोटर ग्रुप के द्वारा बिकवाली देखने को मिली। हालांकि प्रमोटर नहीं, लेकिन उनके इमीडिएट रिलेटिव्स जो है उनकी तरफ से बिकवाली हुई है। पहले 60,150 शेयर बेचे गए, बाद में 15,000 शेयर बेचे गए। ये कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, छोटा अमाउंट कह सकते हो आप इसको। कंपनी अगर आप देखो तो रेवेन्यू बहुत बड़े हैं इनके, 4,530 करोड़ का रेवेन्यू 2021 में था, था जो अब 7,000 करोड़ तक पहुंच चुका है। और प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो 300 करोड़ का प्रॉफिट 835 करोड़ तक पहुंच चुका है। तो कंपनी के प्रॉफिट में बहुत बड़ा जंप आया, लेकिन अभी थोड़ा सा डाउन होगा ये प्रॉफिट। रीज़न यह है कि लास्ट क्वार्टर में इनका जो प्रॉफिट था वो 180 करोड़ के आसपास का था। अब देखना ये है कि 200 करोड़ से ऊपर इनका प्रॉफिट निकलेगा कि नहीं। हालांकि चांसेस है कि डेफिनेटली इनका प्रॉफिट निकलेगा 200 करोड़ के ऊपर। और सरकार से भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प इनको मिल रही है। सरकार की तरफ से जिन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, जिस जिन टेक्सटाइल कंपनियों को फ़ायदा मिलने वाला है उसमें Trident भी है। और सरकार खुद चाहती है कि भैया टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ पे ज़्यादा फोकस किया जाए, क्योंकि कोविड वक्त में हुआ ये था कि कई सारे ऑर्डर्स थे हमारे पास, लेकिन हम उसको फुलफिल नहीं कर पाए, तो वो ऑर्डर चले गए बांग्लादेश और पाकिस्तान। और गवर्नमेंट ये कभी नहीं चाहेगी कि वहाँ पे जाए ऑर्डर। तो सरकार कह रही है कि भैया प्रोडक्शन बढ़ाओ, प्रोडक्शन बढ़ाओ, प्रोडक्शन बढ़ाओ, ये रहा इंसेंटिव, ये रहा पैसा, हम दे रहे हैं आपको, लेकिन प्रोडक्शन बढ़ाओ और अपने सामान को इंडिया और इंडिया के बाहर बड़े पैमाने पर बेचो। और डेफिनेटली ये होने वाला है आने वाले दिनों में। और Trident छोटी कंपनी नहीं है, बड़ी कंपनी बन चुकी है अब। और ख़रीदारी करने का सही मौका भी है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, लेकिन पी जो है वो 22 का है और 116 का सेक्टर पी है। और 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। देखो मेरी भी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन खरीदारी का लेवल जो है वो सही होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि कंपनी अच्छी है लेकिन आप महंगी उसको खरीद लो। कंपनी तभी खरीदो जब सस्ता मिल रहा हो शेयर। यहाँ पर होल्डिंग देखें तो 72.94% की होल्डिंग है। एफ I S promoter कई सारी क्वांटिटी में बैठे हुए हैं यहाँ पर।
तो ओवरऑल मैं Trident को लेकर एक ही चीज़ कहूँगा कि कंपनी अच्छी है, लेकिन जो खरीदारी का जो लेवल है वो मेरे हिसाब से पैंतीस रुपये के आसपास का होना चाहिए। वहाँ पर मिलता है तो खरीदारी कर सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हो तो बेच तो जी नहीं है तो रखे रहो। बहुत बड़ी गिरावट यहाँ से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं और डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल ज़रूर है इस कंपनी में कि और ऊपर की तरफ जाता हुआ आपको दोबारा नज़र भी आ सकता है। Trident अच्छी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, नज़र होनी चाहिए इस कंपनी के ऊपर और सरकार भी इस सेक्टर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है और नए और इंसेंटिव पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का इंसेंटिव भी सरकार इन कंपनियों को प्रोवाइड करवाने वाली है, जो कि देखा जाए तो काफ़ी बड़ा स्टेप होगा इनके लिए। और Trident अभी टूट ज़रूर रहा है और काफ़ी टूटा है ये, लेकिन अब धीरे धीरे रिकवरी भी देखने को मिलेगी। लेकिन हालांकि हाँ, ये भी कहूँगा कि बॉटम ये नहीं कह सकते कि बॉटम बन चुका है, यहाँ से भाग जाएगा, तो इसीलिए पैंतीस रुपये के आसपास जाए, थोड़ी सी क्वांटिटी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। बाकी की अगर और ज़्यादा ख़राब हालत रहती है बाज़ार की, तब जाके आप वहाँ पर चाहो तो ऐड कर सकते हो। तो ओवरऑल मैं अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि कंपनी अच्छी है, लेकिन सोच समझ के ही पैसा खर्च करना चाहिए और लॉन्ग टर्म का नज़रिया यहाँ पर होना चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Trident के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.